हेलो बच्चों, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग की UPSSSC assistant accountant and auditor की क्लासेस चल रही थी, उसमें हम लोग पढ़ रहे थे अकाउंट से रिलेटेड चीज़ें, जो उसका फर्स्ट पार्ट है। उसके सेकंड पार्ट में जो कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आने हैं उसकी भी एक फर्स्ट क्लास मैंने अपलोड करी थी। एक अलग से चैनल पर प्लेलिस्ट बना दी है, उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको भी देख लीजिएगा और उस पर आगे वीडियोज़ भी आएंगी। साथ में आपका ये पार्ट 1 भी चलता रहेगा और बहुत जल्द इससे रिलेटेड जो प्रैक्टिस सेट्स हैं उसकी भी वीडियोज़ आने वाली हैं, जिसमें आपको कंप्लीट प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराऊंगी, जिससे कि आपकी अच्छे से प्रिपरेशन होती रहे, प्रैक्टिस भी हो जाएगी साथ में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा उसमें हम पढ़ेंगे बजटरी कंट्रोल के बारे में कि बजटरी कंट्रोल क्या होता है, किस तरह का होता है। उस पर इसका एक और पार्ट आएगा बजटरी कंट्रोल से रिलेटेड। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। लाइक्स बहुत कम आ रहे हैं, आप लोग लाइक किया करिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट भी कर दीजिएगा और साथ ही फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। सबसे पहले समझ लेते हैं कि बजटरी कंट्रोल होता क्या है, what is budgetary control. क्योंकि सबसे पहले इंपॉर्टेंट है किसी भी चीज़ के बारे में जानने के लिए उसकी डिफिनेशन को समझना, उसकी मीनिंग को समझना। दो वर्ड से मिलकर बना है, एक हो जाता है बजटरी, दूसरा हो जाता है कंट्रोल। बजटरी यानी कि जो बजटरी वर्ड बना है वो बजट से आपका बना है कि जो फ्यूचर में हमें करना है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है वो जो काम कर रही है उससे रिलेटेड वो अपना एक बजट भी तो तैयार करती है फ्यूचर के लिए। ऐसे गवर्नमेंट है कि बजट बनता है अलग अलग डिपार्टमेंट का, सबका मिलके फिर एक बड़ा बजट बनाया जाता है, जिसमें कि कितना एक्सपेंसेस होने, कहाँ कहाँ से इनकम आनी है, उन सब पर चर्चा होती है, उसके बाद बजट फाइनल किया जाता है। उसी तरह एक ऑर्गेनाइजेशन भी अपना एक बजट तैयार करती है जिसमें उससे क्या एक्सपेंसेस होने हैं, क्या इनकम होनी है, इन सब के बारे में वो चर्चा करती है। उसके बाद उसी से रिलेटेड आगे जो उसने बजट पहले का प्रीवियस बनाया होगा या आगे अब जो करंट बजट बना है उसको पूरा करना या बीच का डिफरेंस को आइडेंटिफाई करना कि कितना वेरिएंस आया है, कितने एक्सपेंसेस हो रहे हैं, कहाँ कहाँ कंट्रोल किया जा सकता है, इन सारी चीज़ों को देखा जाता है, वो आपका बजट हो जाता है। यानी कि भविष्य में जो कुछ करना है उसको हम संख्याओं के रूप में, आंकड़ों के रूप में जो व्यक्त करते हैं वो आपका बजट कहलाता है। अब आ जाता है पॉइंट कि कंट्रोल क्या होता है, तो नियंत्रण करना। नियंत्रण जो रहेगा कि किस तरह से जो कॉस्ट है बहुत बढ़ रही है उसको कंट्रोल किया जाए, कहाँ कहाँ पर हम देख रहे हैं कि वेस्टेज हो रहा है, कौन कौन से आइटम्स ऐसे हैं जहाँ पर ज़्यादा हम एक्सपेंसेस कर रहे हैं उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपकी कंट्रोल में आ जाती। जब वही कंट्रोल हम बजट के अकॉर्डिंग लागू करते हैं तो आपका क्या हो जाता है, बजटरी कंट्रोल हो जाता है। आइए अब देखते हैं। Budgetary control is a system of controlling cost which includes preparation of budgets, coordinating the departments and establishing responsibility comparing performance with budgeted and acting upon result to achieve the maximum profitability. तो यहाँ पर बता रहा है कि बजट नियंत्रण जो होता है वो कॉस्ट को कंट्रोल करने की, नियंत्रित करने की एक सिस्टम है, ये एक प्रणाली है जिसमें हम बजट को पहले तैयार करते हैं, फिर जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, क्योंकि एक ऑर्गेनाइजेशन जो बड़ी होगी उसमें अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, परचेज का अलग होगा, सेल्स का अलग होता है, स्टोर का अलग होता है, अकाउंट्स का अलग होता है, जो जहाँ पर हम पैकेजिंग का काम कर रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट का काम कर रहे हैं, ऑफिस से रिलेटेड है, सारे डिपार्टमेंट अलग अलग होते हैं। तो यहाँ पर सारे डिपार्टमेंट्स का एक कंप्लीट समन्वय बजट तैयार किया जाता है और उसके साथ ही क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसकी भी डिसाइड किया जाएगा और उससे हम अधिकतम ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट गेन करने का कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम इस तरह का बजट तैयार करें कि हमारा कॉस्ट कम आए और प्रॉफिट हमें ज़्यादा हो, यानी कि एक्सपेंसेस कम हो और हमारी इनकम का सोर्स जो हो वो ज़्यादा रहे। जब बात आती है एक बड़े लेवल पर तो जैसे कि गवर्नमेंट ही है, गवर्नमेंट में जो बजट तैयार किया जाता है वहाँ पर एक्सपेंसेस पहले देखे जाते हैं कि हमारे एक्सपेंसेस क्या हैं, कितना गवर्नमेंट कहाँ कहाँ एक्सपेंस कर रही है, उसी के अकॉर्डिंग इनकम की बात की जाती है। लेकिन जब बात की जाती है कि बिजनेस में या फिर हम कहें कि पर्सनल बजट जो बनता है, एक आपका व्यक्तिगत हो जाता है, एक जो होता है व्यावसायिक होता है। तो जो पर्सनल बजट आप लोग तैयार करते हैं तो जितनी इनकम है आपकी, सपोज कर लीजिए आप 20,000 पर मंथ इनकम है आपकी, तो 20,000 के ऊपर तो आप एक्सपेंसेस नहीं कर पाएंगे ना। तो हम लोग अपने इनकम के अकॉर्डिंग ही क्या करते हैं, अपने एक्सपेंसेस को भी निर्धारित करते हैं, डिसाइड करते हैं। लेकिन जब बड़े स्तर पर गवर्नमेंट की बात की जाती है तो वहाँ पर क्या रहता है कि वो अपने एक्सपेंसेस देखती हैं कि कितने एक्सपेंसेस हमें करने हैं, क्योंकि वो तो कटौती नहीं कर सकती, जिस मद पे उनको जितना व्यय करना इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है, नेसेसरी है, तो उन्हें करना ही पड़ता है। तो उसके अकॉर्डिंग वो अपनी इनकम जो है डिसाइड करती हैं कि किस किस मद से कितना कितना इनकम उनको कलेक्ट करना है। तो यहाँ पर वही आ जाता है आपका कि क्या किस तरह से हम ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं और साथ ही जो उसके रिजल्ट निकल के आएंगे उस पर कैसे हमें कार्य करना है। यानी कि अगर कॉस्ट ज़्यादा आ रही है, विचरण हम देख रहे हैं कि पिछले के बजट जो हमने तैयार किया था पिछले वर्ष का, इस वर्ष जो हमारा बजट है, बीच में डिफरेंस देख रहे हैं कि एक्चुअल में जितने एक्सपेंसेस हुए थे वो बहुत ज़्यादा हो गए थे, तो कैसे हमें उसको कंट्रोल करना है, वो सारी चीज़ों उसमें जो परिणाम रिजल्ट होते हैं उन पर कार्य किया जाता है। तो आपकी समझ में आ गया होगा कि Budgetary control क्या होता है। बजट के माध्यम से जब अपने बिजनेस में हम अलग अलग जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके जो एफिशिएंसी उसको बढ़ाने की कोशिश करते हैं या उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो आपको Budgetary control कहलाता है। फिर आ जाता है कि क्या प्रोसेस होती है, किस तरह से किया जाएगा। तो पहली प्रोसेस में तो हम अलग अलग बजट ही तैयार करते हैं, अलग अलग तरह के किस किस टाइप के बजट होते हैं अभी आगे हम समझेंगे। प्रिपरेशन ऑफ वेरियस बजट, विभिन्न बजटों की तैयारी की जाती है।
फिर continuous comparison of actual performance with budgetary performance. उसके बाद हम क्या करते हैं कि जो हमने एक अनुमान लगाया था, क्योंकि बजट जो होते हैं वो अनुमान पे आधारित होते हैं, हम एक अंदाज़ा लगाते हैं, एक अनुमान लगाते हैं कि इसके इतना हमारा एक्सपेंसेस हो सकता है, उसके बहुत से बेस होते हैं। जो एक अनुमान लगाते हैं हम कि इतना हमारा एक्सपेंस हो सकता है, उसी के बेसिस पे हम बजट तैयार करते हैं। और एक्चुअल जो परफॉर्मेंस होती है, एक्चुअल में जितना एक्सपेंस हमने किया होता है उसके बीच का उसका क्या होता है, कंपैरिजन होता है, तुलना की जाती है। फिर आता है revision of budget in the light of change circumstances, बदली हुई परिस्थितियों के अनुसार बजट का पुनरीक्षण किया जाता है। तो जो सिचुएशंस में चेंजेस आए हैं उसी के अकॉर्डिंग हमारा बजट जो होता है उसको हम दोबारा रिव्यू करते हैं। तो ये आपकी प्रोसेस हो जाती है बजटरी कंट्रोल की। अब आ जाता है ये कितने टाइप के बजट होते हैं, टाइप्स ऑफ बजट। तो ये आपके बहुत टाइप्स के अलग अलग रहते हैं, अलग अलग बुक्स में देखेंगे आपको अलग अलग कहाँ से डिफाइन किया गया होगा, इसको क्लासीफाई किया गया होगा। तो सबसे पहला हो जाता है based on area of operation. ये जो परिचालन के या जो कार्य किए जा रहे हैं उसके अनुसार जो होते हैं बजट वो कितने तरह के होते हैं। तो एक हो जाते हैं फंक्शनल बजट और दूसरे हो जाते हैं मास्टर बजट। जो मास्टर बजट होता है, मास्टर बजट जो रहेगा वो सारे बजट जितने भी आपने बनाए होते हैं उन सबका एक समझिए मास्टर नाम ही क्लियर हो रहा है, तो उन सबको मिला करके एक कोऑर्डिनेट करके जो बजट तैयार किया जाता है, जो सारे बजट्स का एक संक्षिप्त रूप होता है, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देता है हमको, वो मास्टर बजट कहलाता है। और जो कार्यात्मक बजट होता है, जो फंक्शंस होते हैं, जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं उनसे रिलेटेड होता है। तो कार्यात्मक बजट जो आपके होगा वो भी दो तरह का हो जाता है, एक ऑपरेटिंग होता है, दूसरा फाइनेंशियल बजट होता है। ऑपरेटिंग में जो आपके सेल्स हैं, प्रोडक्शन है, कॉस्ट है, ये सब आ जाएगा। और फाइनेंसिंग में कौन सा आ जाता है, जो आपके कैश बजट होता है या फिर जो कैपिटल एक्सपेंडिचर बजट बनाए जाते हैं वो बजट आ जाते हैं। उसके बाद आ जाता है बेस्ड ऑन फ्लेक्सिबिलिटी, यानी कि लोच के आधार पर जो होते हैं। तो इसमें दो तरह के आते हैं, एक होता है फिक्स्ड, दूसरा हो जाता है फ्लेक्सिबल। फिक्स में जो आपका स्टैटिक बजट भी कहलाता है, इसमें रहता है कि जो उपक्रम होता है, जो एंटरप्राइजेस होता है, जिन कंडीशंस में या जिन चीज़ों को ध्यान में रख करके तैयार किया गया है उसी तरह के बजट पे काम करता रहता है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होते। यानी कि वो एक जो इफिशियंसी होती है, उसकी कार्य करने की जो क्षमता होती है उसके एक ही लेवल पे काम करता है, उसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं, इसलिए इसे सिंगल लेवल ऑफ एक्टिविटी भी कहा जाता है। वो बजट आपका फिक्स्ड बजट होता है। और जो फ्लेक्सिबल बजट होता है, लोचदार बजट होता है, उसमें आपके नाम से ही क्लियर हो रहा है कि अलग अलग इफिशियंसी के लेवल पर देखा जाता है कि किस पर हम काम करेंगे तो ज़्यादा हमको प्रॉफिट होगा। जैसे कि एक मशीनरी आपने खरीदी है, वो 10,000 यूनिट बना सकती है, लेकिन हमें अब ये देखना है कि कितने हज़ार यूनिट बनाने पर हमारा प्रॉफिट ज़्यादा होगा। तो उसके अनुसार हम अलग अलग, जैसे कि 5,000 है, 8,000 है, 10,000 है, इन तीनों ही अलग अलग लेवल पे हमने अपना एक बजट तैयार कर लिया। उसके बाद देखा उसमें कितनी कॉस्ट आ रही है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स में टोटल कितना हमारा कॉस्ट बन रही है, उसमें प्रॉफिट ऐड करके, सेल ऐड करके हमने ये पूरा क्लियर देख लिया कि कहाँ पर हमको ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। तो उसी लेवल पे हम क्या करते हैं, अपना जो भी काम होगा उसको करेंगे, उतने ही यूनिट हम तैयार करेंगे। तो आप क्लियर हो गया होगा आपको कि फ्लेक्सिबल बजट क्या होता है, कि विभिन्न स्तरों पर अलग अलग लेवल्स पर देखा जाता है कि काम करने की क्षमता जो होगी, तो काम करने की कैपेसिटी होती है वो क्या रहती है और उससे हमें कितना प्रॉफिट होगा। नेक्स्ट आ जाता है बेस्ड ऑन टाइम, समय के आधार पर। तो एक संस्था जो होती है आपकी, तो उसमें कुछ लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए होते हैं, कुछ शॉर्ट टर्म के लिए बजट चाहिए होते हैं और कुछ आपके करंट बजट होते हैं। तो वहाँ पर जो लॉन्ग टर्म के लिए, तो लॉन्ग टर्म में तो आ ही जाएगा आपको, जैसे कि कैपिटल एक्सपेंसेस जो होते हैं या कैपिटल इन्वेस्ट जो कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड जो हम कैपिटल बजट तैयार करते हैं वो आ जाते हैं, या फिर जो रिसर्च पर किए जाते हैं, रिसर्च और डेवलपमेंट पर, तो वो बजट आ जाते हैं, वो आपके जो होंगे लॉन्ग टर्म से रिलेटेड होते हैं। शॉर्ट टर्म में आ जाते हैं कि जो छोटी अवधि के लिए, कम समय के लिए बनाए जाते हैं, जो एक वर्ष तक की होती है, 1 ईयर तक की रहेगी, उसमें आपकी आ जाते हैं जो कैश बजट होगा या फिर जो मटेरियल बजट पर तैयार किया जाता है वो सब आपका आ जाता है शॉर्ट टर्म में। और जो करेंट बजट होते हैं वो सिर्फ कुछ माह के लिए, कुछ मंथ्स के लिए ही बनाए जाते हैं, डिपेंड करता है जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी नीड पर कि किस तरह का बजट उसे चाहिए है। उसके बाद आ जाता है जीरो बेस बजट। ये इसलिए मैंने इंक्लूड किया कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि जीरो बेस बजट क्या होता है, जिसे शून्य आधार बजटिंग भी कहा जाता है। ऐसे तो नाम से ही आपका क्लियर हो रहा है कि जो जीरो बेस बजट होते हैं यानी कि उसका कोई पहले से बेस नहीं है, एक न्यू बेस लेकर के एक नई सोच के साथ उस बजट को तैयार किया जाता है, इसीलिए इसे जीरो बेस बजटिंग कहा जाता है। इसमें जैसे कि नॉर्मली जो हम लोग बजट तैयार करते हैं तो उसमें हम लोग ये देखते हैं कि पहले से जो बजट हमने बना रखा था वो किस तरह का बना था, उसमें कितने कितने एक्सपेंसेस हुए थे, या तो उसी के अकॉर्डिंग हम एक अनुमान लगाते हैं कि हम अगर जैसे 5000 यूनिट्स बना रहे थे, अगर हम 6000 बना रहे हैं तो पर यूनिट निकाल के हम आसानी से 6000 के लिए अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें कितना कॉस्ट आनी है। लेकिन जो जीरो बेस्ड बजट होता है वहाँ पर हम कोई भी पहले के बजट का यूज़ नहीं करते हैं, कोई भी पुरानी इन्फॉर्मेशन का यूज़ नहीं करते, नए सिरे से हम उस बजट को तैयार करते हैं, तो आपका जीरो बेस्ड बजट हो जाता है। इसकी जो स्टार्टिंग की थी या ये जो टेक्निक थी इसका जो स्टार्ट हुआ था वो अमेरिका के टेक्सास इंस्ट्रूमेंट के पीटर ए पाहियार द्वारा किया गया था। अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जीरो बेस्ड बजटिंग की शुरुआत किसने की थी, तो पीटर ए पाहियार ने की थी, ध्यान में रखिएगा। फर्स्ट टाइम जिसका यूज जो किया गया था वो 1962 में अमेरिका में जॉर्जिया में जिमी कार्टर थे, उन्होंने जो गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस होते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए इस बजट का यूज किया था। तो अब समझ गए होंगे आप कि जीरो बेस्ड बजट क्या होता है। पहले से कुछ भी हम डिसाइड नहीं होगा या पहले का जो भी हमने थे हमारे पास इंफॉर्मेशन या जो भी डेटा था उसका यूज नहीं करके एक नए सिरे से बजट को तैयार किया जाता है, वो जीरो बेस्ड बजट हो जाता है। तो हमने ये समझ लिया कि बजट के प्रकार क्या होते हैं, टाइप्स क्या होते हैं। अब ये भी इम्पोर्टेंट है कि किस ऑब्जेक्ट से बजटरी कंट्रोल किया जाता है, ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं। तो पहला हो जाता है नीति निर्धारण, पॉलिसी फॉर्मेशन, कि आगे फ्यूचर में हमें क्या पॉलिसी रखनी है, किस तरह की हम डिसाइड करेंगे या वो एक्चुअल में एक तो ये होता है ना कि हमने बना लिए, दूसरी बात ये भी होता है इंपॉर्टेंट कि क्या हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं ना, तो एग्जीक्यूशन हो भी सकता है उस पॉलिसी का कि नहीं हो सकता है, इन सबको देखने के लिए। दूसरा हो जाता है लक्ष्यों का निर्धारण, डिटर्मिनेशन ऑफ टारगेट्स, कि जो भी फ्यूचर में हमें काम करना, जो हमने गोल्स बनाने हैं तो वो गोल हमारे एक्चुअल में पॉसिबल हो पाएंगे, हम उनको अचीव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो उसके लिए भी बजट इंपॉर्टेंट होता है। कार्यकुशलता एफिशिएंसी कि अभी करंट में हम किस लेवल पे काम कर रहे हैं, जितनी हमारी एक्चुअल में एफिशिएंसी क्या उस लेवल पे हम काम कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। जो बजट हमने बनाया होगा, जो हमारी एक्चुअल परफॉर्मेंस रही होगी, जो बीच का वेरिएंस है उसके अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं, जो आपको निकालते हैं ना, मटेरियल वेरिएंस निकाला जाता है, लेबर वेरिएंस निकाला जाता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम Budgetary control को लागू करेंगे, जिससे कि हम जो भी लागतें हैं उसको कंट्रोल कर सकें, जिसकी वजह से ज़्यादा एफिशिएंसी के साथ हम काम करें, जिससे कि प्रॉफिट ज़्यादा हो। फिर आ जाता है व्ययों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ एक्सपेंसेस। जो Budgetary control होता है उससे हम अलग अलग डिसाइड कर पाते हैं कि किस मद में, किस आइटम में हमारा कितना एक्सपेंसेस हो रहा है, क्योंकि Budgetary control की जो सिस्टम है उसमें हमें बजट भी तैयार करना आता है। अभी आपने पढ़ा था ना पूरी प्रोसेस, तो बजट हम पहले बनाते हैं तो हमें ये पता चल जाता है बजट बनाने में कि अलग अलग टाइप्स के जो बजट होते हैं तो कितना हमारा किस डिपार्टमेंट में किस आइटम पर एक्सपेंस हो रहा है, जिससे कि हम ये भी डिफाइन कर पाते हैं कि कितना हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर हो रहा है, क्या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो रहा है। फिर आ जाता है पूंजी की आवश्यकताओं का निर्धारण, डिटर्मिनेशन ऑफ कैपिटल रिक्वायरमेंट, कि फ्यूचर में कितनी हमको कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी, कहाँ से हमें उसे किस तरह कलेक्ट करना है, क्या हमारे पास जो प्रॉफिट हम अभी अर्न कर रहे हैं उतना सफिशिएंट है, क्योंकि जो मशीनरी हमने लगाई है उसमें डिप्रिसिएशन भी जा रहा है, जो भी हमारे शेयर होल्डर्स उनको डिविडेंड देना है, बहुत से एक्सपेंसेस भी हमको करने हैं, वो सब हमारे लिए आ पा रहे हैं या नहीं आ पा रहे हैं, उससे रिलेटेड हम कितना अर्न कर पा रहे हैं, वो सब भी हमें पता चल जाता है। तो इसका Budgetary control किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ तक आपने समझ लिया Budgetary control के बारे में कि क्या होता है, किसे लागू किया जाता है, क्या प्रोसेस होती है, क्या उसके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, कितने टाइप के बजट्स होते हैं। आइए चलिए हम एमसीक्यूज की तरफ को देखते हैं। एमसीक्यूज में हम कि इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाता है या उससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है आपका, बजट डैश के लिए तैयार किया जाता है। Budget is prepared for a dash indefinite period, definite period, period of 1 year, 6 month. तो अब थोड़ा सा आप कंफ्यूज होंगे यहाँ पर, क्योंकि बजट के बारे में आपने पढ़ा होगा, जैसे आपने मैनेजमेंट अकाउंटिंग में भी बजट पढ़ा होगा और साथ ही फाइनेंशियल मैनेजमेंट में भी। तो बजट जो होता है वो एक किसी एक वर्ष या 6 महीने के हिसाब से नहीं बनता, एक निश्चित अवधि यहाँ पर आंसर रहेगा आपका कि डेफिनेट पीरियड के लिए। अब वो डेफिनेट पीरियड आपका एक वर्ष का भी हो सकता है, 6 मंथ का भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि किस टाइप का बजट बनाया जा रहा है, क्योंकि बजट बहुत तरह के होते हैं। आपके फ्लेक्सिबल बजट होता है, फिक्स्ड बजट होता है, जीरो बेस्ड बजटिंग की जाती है, परफॉर्मेंस बजट होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग अलग अलग टाइप के बजट होते हैं, मास्टर बजट होता है, तो बहुत टाइप्स के बजट होते हैं। तो डिपेंड करता है किस तरह की आवश्यकता है जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी, उसी के अकॉर्डिंग उसका जो टाइम पीरियड होता है वो डिसाइड किया जाता है। यहाँ पर जो बजट का आंसर रहेगा आपका कि निश्चित अवधि के लिए, एक डेफिनेट पीरियड के लिए बनाया जाता है। यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट का उपकरण है जो प्रबंधन को किन गतिविधियों की योजना बनाने और नियंत्रण करने में सहायता करता है। A budget is tool which helps the management in planning and control of dash sales activities, production activities, purchase activities, all business activities. तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जो एक बजट टूल है वो बजट टूल किस तरह की एक्टिविटीज़ जो बिजनेस में होती हैं, जो एक मैनेजमेंट करता है उसके लिए हेल्पफुल होता है। तो जब हम बजट तैयार करते हैं तो वहाँ पर अगर हम बिजनेस की बात करें तो जो सेल्स एक्टिविटीज़ हैं उसके लिए अलग से बजट बनता है, प्रोडक्शन के लिए अलग से बनाया जाता है, जो परचेज होता है उसके लिए अलग से बनता है। तो यहाँ पर तीनों ही तरह की एक्टिविटीज़ में हेल्पफुल होता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर जो होगा आपका वो हो जाएगा ऑल बिजनेस एक्टिविटीज़। सभी तरह की बिजनेस एक्टिविटीज़ के लिए बजट जो होता है वो इम्पोर्टेंट होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तविक प्रदर्शन की रिकॉर्डिंग डैश है। Recording of actual performance is dash and advantage of budgetary control, a step in budgetary control, a limitation of budgetary control, none. तो यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कि जो एक्चुअल परफॉर्मेंस की गई है, जो बजट बनाया जाता है, आप एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, बजट जो होता है वो आपको फ्यूचर में क्या करना है, किस कहाँ से करना है, कितनी इनकम आएगी, कितना एक्सपेंसेस होगा, किस आइटम्स पर कितना आपका एक्सपेंसेस आएंगे और कहाँ कहाँ से आपकी रेवेन्यू आएगी, इन सब का पूरा एक रिकॉर्डिंग होती है, एक लेखा जोखा होता है जो आप पहले से अनुमान लगाते हैं। आपको ऑलरेडी पता नहीं होता, एक एस्टिमेट तैयार करते हैं कि भविष्य में, फ्यूचर में इतना हमारा खर्चे होंगे या फिर इतना हमारी इनकम होगी। ये जो बजटरी नियंत्रण होता है, बजटरी कंट्रोल होता है, उसका एक चरण बन जाता है, एक स्टेप होता है एक्चुअल परफॉर्मेंस को रिकॉर्ड करना। तो एक आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट अवधि से आशय है। Budget period is the period of budget committee, period of budget centres, period of which budget is prepared, period of budget officer. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि बजट अवधि जो होती है उससे क्या आशय होता है। तो अभी जैसे कि मैंने बताया था कि एक डेफिनेट पीरियड के लिए तैयार किया जाता है बजट की एक निश्चित अवधि होती है, आपको पता होता है कि किस समय सीमा के लिए आप बजट को अपने तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या आंसर आपका रहेगा, वो अवधि जिसके लिए बजट तैयार किया जा रहा है उसे बजट अवधि कहा जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बजट के कार्य का वर्णन करता है? Which of the following statements describe the function of a budget. यहाँ पर आपको ये देखना है कि जो बजट होता है उसके क्या कार्य होते हैं, क्या फंक्शंस होते हैं। It is the description of the income and expenditure of a government. It is a document containing details of the economic policy of a government. It is a description of the programs of the government. All of the above.
तो क्वेश्चन में यहाँ पर जो कहा था कि बजट के क्या कार्य होते हैं, या किसी सरकार की आय व्यय का विवरण है, ये एक दस्तावेज है जिसमें सरकार की आर्थिक नीति का विवरण होता है, ये सरकार के कार्यक्रमों का विवरण है, ये सभी। तो जो बजट बनाया जाता है सिर्फ बिजनेस में तो नहीं बनाया जाता है, ये आपको गवर्नमेंट के भी बजट आते हैं, वार्षिक बजट होता है, वित्तीय बजट होता है, अलग अलग जो डिपार्टमेंट होते हैं गवर्नमेंट के उनके भी अपने अपने बजट पर तैयार किए जाते हैं। तो यहाँ पर बजट के कार्य जो होते हैं, आय व्यय का विवरण है, करेक्ट है कि कितनी इनकम है और कितने एक्सपेंसेस हैं। अगर इंडिया की बात करें हम तो इंडिया में तो जैसे बजट आपके तीन तरह के होते हैं, एक आपका बैलेंस हो जाता है संतुलित बजट, एक हो जाता है सरप्लस बजट और तीसरा हो जाता है आपका घाटे का बजट या फिर डिफिसिट बजट हो जाता है। संतुलित बजट में इनकम आपकी जितनी होगी उतने एक्सपेंसेस होंगे, बराबर रहेगा दोनों साइड। और जो आपका अधिक का सरप्लस बजट होता है उसमें क्या रहेगा कि इनकम ज़्यादा होती है और जो आपके एक्सपेंसेस होते हैं वो कम रहते हैं। और जो आपका घाटे का हो जाता है या फिर डिफिसिट बजट होता है वहाँ पर क्या रहेगा कि आपके एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं और इनकम कम होती है। तो इंडिया में भी यही चीज़ रहती है मेन कि हमारे यहाँ की जो वित्तीय व्यवस्था है वो क्या है, घाटे की है, और यहाँ का जो बजट बनता है उसमें भी क्या रहता है आपका संतुलित नहीं होता, असंतुलित रहता है और ज़्यादातर हमारे एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं और हमारी इनकम कम आती है, इसीलिए घाटे की वित्तीय व्यवस्था रहती है, घाटे का बजट बनाया जाता है। तो यहाँ पर क्या रहेगा, आय व्यय का विवरण रहता है, करेक्ट है। ये एक दस्तावेज है जिससे सरकार की आर्थिक नीति का विवरण होता है, बिल्कुल करेक्ट है कि जब बजट पेश किया जाता है तो वहाँ पर संसद में जब उसको सुनवाई होती है, विचार विमर्श होता है, तो वहाँ पर यह रहता है कि गवर्नमेंट अपना पूरा स्टेटमेंट जो है, आर्थिक नीति जो होती है उसका बताती है कि किस मद पर कितना जो बजट बनाया गया है, उस पर विवाद होता है कितना देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, उसके बाद वो पारित किया जाता है। तो यहाँ पर क्या रहता है, एक स्टेटमेंट रहता है उसकी आर्थिक नीति का। यह सरकार के कार्यक्रमों का विवरण है, करेक्ट है कि जो पॉलिसीज गवर्नमेंट ला रही है तो किस मद पर कितना उसने व्यय करने के लिए रखा है, इसका पूरा हमको डिटेल मिलती है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, option D, all of the above. Next question है, बजटिंग के किस घटक में उस आय का अनुमान लगाना शामिल है जो एक संगठन एक निश्चित अवधि के भीतर उत्पन्न करने की आशा करता है? Which component of budgeting involves estimating the income an organization expect to generate within a given period? Revenue budgeting, expenditure budgeting, performance budgeting, capital budgeting. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जो बजटिंग का काम किया जाता है उसका कौन सा ऐसा कंपोनेंट होता है या किस तरह से कह सकते हैं उसका कौन सा ऐसा भाग है या किस तरह का वो बजट होता है जिसमें ये अनुमान लगाया जाता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है किसी एक डेफिनेट टाइम पीरियड में कितनी ज़्यादा इनकम जनरेट करेगी, उसकी कितनी इनकम होगी, ये किस तरह के बजट से पता चलता है। तो ये जो उसका रेवेन्यू बजट होता है वो अपना जो आयगत बजट बनाती है इससे पता चलता है। ऐसा भी मैंने बताया था बहुत टाइप के बजट होते हैं। तो आपको उत्पादन बजट होता है, प्रोडक्शन बजट होता है जिससे हमें पता चले कितना उत्पादन होना है, और जो रेवेन्यू बजट होगा उससे हमें पता चलता है कितनी आय होनी है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकारी बजट क्या दर्शाता है? What does a government budget represent? Actual revenue and estimated expenditure, estimated revenue and actual receipt, estimated receipt and estimated expenditure, all of these. तो यहाँ पर जो सरकारी बजट, हम गवर्नमेंट बजट की बात करते हैं तो उससे हमें क्या पता चलता है कि वास्तविक राजस्व या फिर अनुमानित व्यय, अनुमानित राजस्व या फिर वास्तविक प्राप्ति, अनुमानित प्राप्ति और अनुमानित व्यय, ये सभी। तो जो गवर्नमेंट बजट बनाती है तो वहाँ पर वो अपने जितने भी उसको एस्टिमेटेड रिसिप्ट हो रही होती है, क्योंकि उसको ऑलरेडी पता नहीं है कि उसको कितना मिलने वाला है, एक अनुमान लगाया जाता है कि किसी भी या फिर जो टैक्स से है, जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं उनसे उसको कितना रिसीव हो रहा है, या जो उसके बिजनेस अपने हैं या जो एंटरप्राइजेस चल रहे हैं उससे जो उसकी इनकम होगी उसका एक अनुमान लगाया जाता है, एस्टिमेट तैयार किया जाता है। और इसी तरह एक्सपेंडिचर में भी कि किस किस मद पर गवर्नमेंट कितना एक्सपेंस करेगी, कितना एक्सपेंडिचर आएगा, उसका भी एक ब्यौरा तैयार करती है। तो यहाँ पर जो सरकारी बजट होता है वो एस्टिमेटेड रिसीप्ट और एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर का एक आपको वो तैयार करता है, रिप्रेजेंट करता है या एक ब्यौरा दिखाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयगत बजटिंग की किस पद्धति में पिछले राजस्व रुझानों को भविष्य में प्रक्षेपित करना शामिल है? What method of revenue budgeting involves projecting past revenue trends into the future? Zero based budgeting, sensitivity analysis, discounted cash flow method, historical data analysis. तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसको मैं इजी कर देती हूँ तो आप लोग को आसान लगेगा। कहने का मतलब ये है कि जो हमने पहले बजट अपना बनाया था, जो हमने पहले अपना रेवेन्यू बजटिंग करी थी, तो उससे जो भी हमारे आगे के परिणाम निकले थे, रिजल्ट निकले थे, उसको ध्यान में रख करके जब हम आगे के बजट अपने तैयार करते हैं उसी से रिलेटेड, तो वो किस तरह की बजटिंग होती है, वो क्या कहलाता है। तो सिंपल सा समझ लीजिए, अगर हम कोई पिछली पहले की चीज़ों को जो हो चुकी हैं अब आगे लेकर के उसी के अकॉर्डिंग आगे की चीज़ों को बना रहे हैं, तो हम हिस्ट्री को ही तो ले रहे हैं, जो इतिहास है, जो हमारी हिस्ट्री, उसी से रिलेटेड जो चीज़ें हम आगे तैयार कर रहे हैं, तो किस तरह का बजट हो जाएगा आपका? ऐतिहासिक डाटा विश्लेषण, हिस्टोरिकल डेटा एनालिसिस। करेक्ट answer हो जाएगा ऑप्शन डी। क्योंकि जो आपका जीरो बेस बजटिंग होता है तो नाम से क्लियर है, जीरो बेस यानी कि कोई बेस ही नहीं है पहले से, कि जितने भी हमारे हमने जो भी बजट बनाए थे, जो भी चीज़ें हमने की थी, उसको हम पूरी तरह से छोड़ देते हैं, उस पर हम ध्यान नहीं देते हैं। अभी हम नए सिरे से अपना नए रिसर्च करते हैं और नए तरीके से नए सिरे से अपना बजट को तैयार करते हैं, तो वो हो जाता है हमारा जीरो बेस बजटिंग। और जब हम पिछले अनुभवों के आधार पर पिछले जो हमने आंकड़े थे हमारे उसको ध्यान में रख करके अपना नया तैयार करते हैं, वो हमारा हिस्टोरिकल डेटा एनालिसिस हो जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजटिंग के किस घटक में किसी संगठन द्वारा एक निश्चित अवधि के भीतर किए जाने वाले व्ययों का अनुमान लगाना शामिल है? Which component of budgeting involves estimating the expenses an organization is likely to incur within a given period? Revenue budgeting, expenditure budgeting, performance budgeting, capital budgeting. तो यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कि अभी जो आपने इससे पहले क्वेश्चन में पढ़ा था, हमने रेवेन्यू जो बजट था उसके बारे में पढ़ा था। यहाँ पर कह रहा है कि हम जो भी किसी संस्था में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में एक डेफिनेट पीरियड में एक्सपेंसेस होते हैं उसका जो अनुमान लगाते हैं वो कौन सा बजट होगा? तो सिंपल सा है, वो आपका क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर बजटिंग हो जाएगा, व्यय बजटिंग हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सरकारी बजट का उद्देश्य नहीं है? Which of the following is not an objective of government budget? Redistribution of income and wealth, export promotion, social welfare, economic stability. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जो आपका गवर्नमेंट बजट होता है उसका क्या उद्देश्य नहीं होगा। तो यहाँ पर गवर्नमेंट बजट के उद्देश्य की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आय धन का पुनर्वितरण ये भी रहता है, और सामाजिक कल्याण करना, सोशल वेलफेयर ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और आर्थिक स्थिरता, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाना ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जो एक्सपोर्ट प्रमोशन होता है, निर्यातों को प्रोत्साहित करना, ये सरकारी बजट का जो गवर्नमेंट बजट है उसका उद्देश्य नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यय बजट बनाने की किस पद्धति में शुरुआत में शुरू करना और प्रत्येक अवधि के लिए प्रत्येक खर्च को उचित ठहराना शामिल है? Which method of expenditure budgeting involves starting from scratch and justify every expenses for each period? Zero based budgeting, sensitivity analysis, discounted cash flow method, historical data analysis. तो यहाँ पर क्वेश्चन में जो आपके कह रहा था कि इस प्रकार का हम जो बजट बना रहे हैं जिसमें हम किसी भी चीज़ की बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, तो अभी मैंने आपको समझाया ही था इसके बारे में कि जब हम किसी भी चीज़ में जीरो से स्टार्ट करते हैं, पिछले जो भी हमारे डेटा रहता है, जो भी हमारे पास आंकड़े होते हैं उसको ध्यान में नहीं रखते, वो हो जाता है हमारा जीरो बेस्ड बजटिंग। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजटिंग का कौन सा घटक बजटीय संसाधनों को विशिष्ट कार्यक्रमों या गतिविधियों से जोड़ता है और उनकी प्रभावशीलता को मापता है? Which component of budgeting links budgetary resources to specific programs or activities and measures their effectiveness? Revenue budgeting, expenditure budgeting, performance budgeting, capital budgeting. यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कि जो आपको बजटिंग है उसका कौन सा कंपोनेंट है जो जितनी भी एक्टिविटीज हम कर रहे हैं या जो भी हमने स्पेशली प्रोग्राम्स बनाए हैं उनकी प्रभावशीलता कितनी, कितने वो इफेक्टिव रहे हैं उसको मापता है, वो हो जाएगा आपका परफॉर्मेंस बजटिंग। परफॉर्मेंस बजटिंग में हम ये देखते हैं कि जो भी हमने योजनाएं चलाई थी या जो भी हमने नए नए कार्यक्रम लाए थे वो एक्चुअल में कितना ज़्यादा इफेक्टिव हुए हैं, उससे कोई बेनिफिट हुआ है या नहीं हुआ है, या उतना जितना हमने सोचा था उसी के अकॉर्डिंग वो काम कर पाए हैं या नहीं। तो एक तरह से उनकी परफॉर्मेंस को ही तो चेक करा जा रहा है, तो आपकी परफॉर्मेंस बजटिंग होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निष्पादन बजटिंग का उद्देश्य क्या है? What is the purpose of performance budgeting? To estimate income, to measure program effectiveness, to ensure resource allocation, to evaluate investment projects. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जो परफॉर्मेंस बजटिंग होती है उसका उद्देश्य क्या रहता है, तो उसका उद्देश्य क्या हो जाएगा? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि जो भी कार्यक्रम है उसकी प्रभावशीलता को मापना। तो एक आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदर्शन बजटिंग की किस पद्धति में बजट को कार्यक्रमों या गतिविधियों में वर्गीकृत करना और उनकी प्रभावशीलता के आधार पर संसाधनों का आवंटन करना शामिल है। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो आपको पूछ रहा है उसमें आपसे कह रहा है कि जो प्रदर्शन बजटिंग होती है, जो हम परफॉर्मेंस बजटिंग कर रहे होते हैं, उसमें जो अलग अलग कार्यक्रम होंगे, जो आपकी गतिविधियां होंगी, कौन सी गतिविधि कितनी प्रभावशील है उसी के अकॉर्डिंग उसको जो रिसोर्सेज हैं वो एलोकेट किए जाते हैं, संसाधनों को उसको आवंटित किया जाता है, तो वो क्या कहलाती है? वो आपकी हो जाती है प्रोग्राम बजटिंग, यानी कि कार्यक्रम बजटिंग। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजटिंग के किस घटक में उनके अपेक्षित नकदी प्रवाह के आधार पर दीर्घकालिक निवेश परियोजनाओं का मूल्यांकन और चयन शामिल है? Which component of budgeting involves evaluating and selecting long-term investment projects based on their expected cash flows? Revenue budgeting, expenditure budgeting, performance budgeting, capital budgeting. यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कि जो बजटिंग होती है उसका कौन सा कंपोनेंट होता है जो आपके ये बताएगा कि जो हमने लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट किया था, जो भी हमारे प्रोजेक्ट थे उन पर, तो उनका मूल्यांकन करना या जितना भी हमने उन पर एक्सपेंसेस किए हैं, कैश फ्लो हुआ है, तो किस तरह से हम उसको देखेंगे, तो वो हो जाता है आपका पूंजीगत budgeting, capital budgeting. Capital budgeting तो मैं पहले ही आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। तो कैपिटल बजटिंग में ये चीज़ें आती हैं, जब लॉन्ग टर्म आप इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं तो वहाँ पर ये देखना कि जो एसेट्स आपने परचेज करी थी उसमें आपने इन्वेस्टमेंट किया था तो आपका कितना रहा है, क्या रहा है, कितना इन्वेस्टमेंट आपको करना है, वही सब चीज़ों से रिलेटेड हो जाती है। तो जब भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात आएगी तो आपकी कैपिटल बजटिंग हो जाएगी। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन हेल्पफुल रहे होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और फ्रेंड्स साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.